नमस्कार किसान साथियों, हम आज आपको बताने वाले हैं कि जो हमने लाइम पाउडर स्प्रे किया था वो कितना इफ़ेक्टिव है और कितना नहीं। ये हमारे एक अनुमान से 40 डिग्री तक के टेम्परेचर को बर्दाश्त कर सकता है। उसके ऊपर अगर होगा तो शायद ये भी इस गर्मी को ना रोक पाए और पौधे के इन्फेक्शन हो सकते हैं। देखो, हमारे यहाँ कुछ इन्फेक्शन होने लग गए हैं, ये आपको दिख रहा होगा। इसको और अच्छे से देखने के लिए मैं साफ़ करता हूँ। ये जहाँ तेज़ धूप लग रही है वहाँ इन्फेक्शन शुरू हो चुका है। बाकी अब हमें भी इसके लिए कुछ और जुगाड़ करना पड़ेगा ताकि हमारे प्लांट ख़राब ना हो। ये हमारे फार्म के मदर प्लांट है, यहाँ से हम नर्सरी तैयार करते हैं और इसकी देखरेख करना हमें बहुत ज़रूरी है। अभी इन्फेक्शन सिर्फ जिस तरफ से सूरज की किरणें पड़ती है सिर्फ उसी तरफ दिख रहा है, बाकी तो बिल्कुल फ्रेश है और ग्रोथ भी चल रही है। अभी आपके उधर क्या टेम्परेचर है बताएँ। कुछ दिन और वेट करके देखते हैं, अगर वो सक्सेस हो जाता है तो ठीक, अगर नहीं हो पाता है तो फिर हमने ये एक नॉन वन कपड़ा ला के भी रखा है। इसके बाद हम इससे ड्रैगन के ऊपर छाया करने वाले हैं। ये हमने गुजरात राजकोट से मंगाया है। ये ज़्यादातर अनार और इनके ऊपर यूज़ होता है सनबर्निंग से बचाने के लिए।